दिया। हमारे वीर जवानों के शौर्य की जितनी प्रशंसा की जाए कम है।
इस पूरी अवधि के दौरान हमारे बहादुर जवानों ने जहाँ संयम की जरूरत थी वहाँ संयम रखा और जहाँ शौर्य की शौर्य की जरूरत थी वहाँ शौर्य का भी प्रदर्शन किया। मैं सदन से यह अनुरोध करता हूँ कि हमारे सैनिकों की वीरता एवं बहादुरी की भूरी भूरी प्रशंसा की जानी चाहिए।
Rajnath Singh ने कहा कि चीन भारत की लगभग अड़तीस हजार वर्ग किलोमीटर भूमि का अनधिकृत कब्जा लद्दाख में किए हुए है। इसके अलावा उन्नीस में एक तथाकथित सीमा समझौते के तहत पाकिस्तान ने पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर की 5180 वर्ग किलोमीटर भारतीय जमीन अवैध रूप से चीन को सौंप दी है। उन्होंने कहा कि दोनों देशों में कई समझौते हुए, जिसके तहत 1990 से 2003 तक दोनों देशों द्वारा एलएसी पर एक साझा सहमति बनाने की कोशिश की गई, लेकिन इसके बाद चीन ने इस कार्यवाही को आगे बढ़ाने पर सहमति नहीं जताई। Rajnath Singh ने यह भी बताया कि पूर्वी लद्दाख में अभी हालात क्या हैं।
अभी की स्थिति के अनुसार चाइनीज साइड ने एलएसी और अपने अंदरूनी क्षेत्रों में बड़ी संख्या में सैनिक टुकड़ियाँ और गोला बारूद मोबिलाइज किया हुआ है। पूर्वी लद्दाख और गोगरा, कोंकला और पेंगोंग लेक का नॉर्थ और साउथ बैंक्स पर कई फ्रिक्शन एरियाज हैं। चीन की कार्रवाई के जवाब में हमारी आर्म्ड फोर्सेस ने भी इन क्षेत्रों में उपयुक्त काउंटर डिप्लॉयमेंट्स किए हैं ताकि भारत की सीमा पूरी तरह से सुरक्षित रहे।
Rajnath Singh ने यह भी बताया कि उन्होंने 4 सितंबर को मॉस्को में चीन के रक्षा मंत्री से मुलाकात की और साफ कर दिया कि भारत इस मुद्दे को शांतिपूर्ण ढंग से हल करना चाहता है, लेकिन देश की संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता की रक्षा के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध है। बाद में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भी 10 सितंबर को मॉस्को में चीन के विदेश मंत्री से मुलाकात की और दोनों एक समझौते पर पहुँचे। इसके मुताबिक अगर चीन के द्वारा गंभीरतापूर्वक और ईमानदारी से समझौते को लागू किया जाता है तो सैनिकों के पीछे हटने का काम पूरा हो सकता है और सीमा पर शांति स्थापित हो सकती है।
भारत तथा चाइना दोनों ने औपचारिक तौर पर यह माना है कि सीमा का प्रश्न एक जटिल मुद्दा है जिसके समाधान के लिए पेशेंस की आवश्यकता है तथा इस मुद्दे का फेयर, रीजनेबल और म्यूचुअली एक्सेप्टेबल समाधान शांतिपूर्ण बातचीत के द्वारा निकाला जाए।
Rajnath Singh ने कहा कि सरकार ने हाल के सालों में सीमा पर बुनियादी ढांचे को मजबूत किया है। इसके लिए बजट लगभग दो गुना कर दिया गया है। सीमावर्ती इलाकों में काफी सड़कें और पुल बने हैं।
इससे न केवल लोकल पॉपुलेशन को जरूरी कनेक्टिविटी ही मिली, मिली है, बल्कि हमारी आर्म्ड फोर्सेस को बेहतर लॉजिस्टिकल सपोर्ट भी मिला है।
इसके कारण वे बॉर्डर एरियाज में अधिक।
नरेंद्र सिंह तोमर ने सदन को भरोसा दिलाया कि इन प्रस्तावित कानूनों से एमएसपी पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। एमएसपी थी, एमएसपी है और जारी रहेगी।
इन सारे जो कानून आज चर्चा के लिए आए हैं, यह निश्चित रूप से किसान को उन्नत बनाने वाले हैं और इन कानूनों से एमएसपी पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है।
सरकार ने लोकसभा में तीन विधेयक, किसान उपज व्यापार एवं वाणिज्य संवर्धन एवं सुविधा विधेयक 2020, किसानों सशक्तिकरण एवं संरक्षण का मूल्य आश्वासन अनुबंध एवं कृषि सेवाएं विधेयक 2020 और आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक 2020 पेश किया था। किसान उपज व्यापार एवं वाणिज्य संवर्धन एवं सुविधा विधेयक 2020 में किसानों को उनकी उपज देश में कहीं भी बेचने की अनुमति का प्रावधान है। एक देश एक कृषि बाजार की अवधारणा को इससे बढ़ावा मिलेगा। एपीएमसी बाजारों की सीमाओं से बाहर किसानों को कारोबार के अवसर मिलेंगे। इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग को बढ़ावा और उपज की ऑनलाइन खरीद फरोख्त भी संभव हो सकेगा। कोई भी व्यापार करने पर राज्य सरकार किसानों, व्यापारियों और इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म से बाजार फीस, सेस या प्रभार नहीं वसूल सकेंगी। अधिक उत्पादन वाले क्षेत्रों में किसानों को बेहतर मूल्य मिल सकेगा। कम उत्पादन वाले क्षेत्रों के उपभोक्ताओं को कम कीमत पर उत्पाद मिल सकेंगे।
मैं कह सकता हूं कि आजादी के बाद ये पहली सरकार है जिसने किसानों के समृद्धि के लिए काम किया है। ये पहली सरकार है जहां किसानों को भरोसा जगा है सरकार के प्रति कि एक सरकार ऐसी भी है जो हम लोगों की चिंता करती है।
वहीं किसानों सशक्तिकरण एवं संरक्षण का मूल्य आश्वासन अनुबंध एवं कृषि सेवाएं विधेयक 2020 को छोटे किसानों को ध्यान में रखते हुए लाया गया है। किसान समानता के आधार पर।